आज हमने बात की सूर्य देव के राशी परिवर्तन की सभी राशियों के लिए ये परिवर्तन अनुकूल नहीं है व्रिशब राशी, कन्या राशी, तुला राशी और कुम राशी के लिए परिवर्तन अच्छा है और बाकियों के लिए बहुत अच्छा नहीं है तो अगर सूर्य देव के इस राशी परिवर्तन से आपको नुकसान हो सकता है तो क्या उपाय करें अब आप अगले एक महीने तक एक नियम बना लें कि रोज सवेरे सूर्य भगवान को जल अरपित करेंगे सादा जल प्लेन वॉटर सुबह और शाम 108 बार नमः शिवाय का जब करेंगे ओम नहीं लगाएंगे और हर रवी बार किसी निर्धन व्यक्ति को अगर गुड का दान करेंगे ये उपाय एक महीने तक करें सूर्य के राशी परिवर्तन का नकारात्मक प्रभाव आपके उपर नहीं पड़ेगा